YouTube channel medical and nurses hub. मेरा नाम है कीर्ति। सो गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Himachal Pradesh staff selection commission के लिए स्टाफ नर्स की वैकेंसी निकली है। जो भी लोग इंटरेस्टेड हों वो लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन तक पहुंचने के लिए आप वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। आपको फॉर्म कैसे फिलअप करना है सभी चीज़ों के लिए आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहें और साथ ही साथ जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर लें। तो गाइज़, आपको ये होम पेज दिख रहा है Himachal Pradesh staff selection commission का, HPSSB का। तो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की वैकेंसी है, तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन को क्लिक करना होगा। जब लेटेस्ट नोटिफिकेशन को आप क्लिक करेंगे तो रिसेंट में ही नोटिफिकेशन ऐड किया गया है thirty six four two thousand twenty dated nineteen eleven two thousand twenty, उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बीस को जो नोटिफिकेशन आया है हमें इसको क्लिक करना है। तो इस नोटिफिकेशन को हम चेक करेंगे। देखिए यहाँ पर ये नोटिफिकेशन है जो ओपन हो गया है, इसको जूम करके देख लेंगे इस तरीके से। तो जो नोटिफिकेशन आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये नोटिफिकेशन निकाला है Himachal Pradesh staff selection commission ने। इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग है जो वैकेंसी है आपके लिए परमानेंट वैकेंसी नहीं है, बट ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होने वाली है और online application form fill up होने हैं। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो वो लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको फॉर्म मिल जाएंगे। और जो वैकेंसी निकाली है, ये निकाली है Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur district Hamirpur ने। तो यहाँ पर उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बीस को नोटिफिकेशन आया। Last date है Online form सबमिशन के लिए बीस दिसंबर दो हज़ार बीस टिल एलेवन फिफ्टी नाइन, रात के बारह बजे तक, ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक का टाइम है। बीस दिसंबर दो हज़ार बीस है जो Last date है। इक्कीस नवंबर दो हज़ार बीस से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएंगे। बीस दिसंबर Last date रहने वाली है। जो भी लोग इंटरेस्टेड हों वो लोग Online एप्लीकेशन फॉर्म है जो फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पर डेट की बात हो गई, हम बात करते हैं कितनी पोस्ट है यहाँ पर। तो एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर ओनली Online एप्लीकेशन फॉर्म ही एक्सेप्ट किए जाने, ऑफलाइन मोड के थ्रू कोई भी फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। आपका सिलेक्शन होगा यहाँ पर based on your written exam. एक सौ सत्तर नंबर के जो क्वेश्चन आएंगे, जैसा भी प्रेजेंट में हुआ था HPSSC का पेपर उसी तरीके से। बाकी पंद्रह मार्क्स हैं जो आपके रहेंगे जब आप अपने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे, इवाल्यूएशन बेस पे बाकी फिफ्टीन मार्क्स दिए जाएंगे। बाकी रिटन टेस्ट होगा जिसमें एक सौ सत्तर एम सी क्यूज़ आपके लिए आने वाले हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, एज लिमिट की। तो मिनिमम एज लिमिट है अठारह, मैक्सिमम फोर्टी फाइव ईयर्स। और यहाँ पर जो एज आपकी कैलकुलेट की जाएगी एक जनवरी दो हज़ार बीस के हिसाब तक कैलकुलेट की जाएगी। और जो अपर एज लिमिट है उनके लिए पाँच साल का एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, जो एस सी एस टी और अदर बैकवर्ड क्लास के लोग हैं। जो भी लोग अप्लाई करें एक बार नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लें, then उसके बाद ही फॉर्म फिलअप करें। तो यहाँ पे हम बात करते हैं कितनी पोस्ट रहने वाली हैं।
तो यहाँ पर पोस्ट के लिए आप जब नीचे की तरफ स्क्रीन स्क्रॉल करेंगे तो नोटिफिकेशन है जो स्टाफ नर्स को लेके यहाँ पे आपको लास्ट में मिलेगा। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन को नीचे की तरफ स्क्रॉल करते जाना है। तो जैसे ही स्टाफ नर्स के लिए यहाँ पर ज़्यादा वैकेंसी नहीं है, बट वैकेंसी है आई थिंक 28 और 24 वैकेंसी है। ये देखिए यहाँ पर हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर, तो स्टाफ नर्स के लिए जो वैकेंसी निकली है, पोस्ट कोड है, वैकेंसी नहीं है, ये पोस्ट कोड है आठ सौ बानवे, टोटल 28 वैकेंसी है। जनरल के लिए 9, ईडब्ल्यूएस के लिए 6, जनरल में डब्ल्यू एफ एफ के लिए जीरो वन, एस सी के लिए और जनरल वालों के लिए 5, S C W F F के लिए 1। तो इस हिसाब से यहाँ पर टोटल मिला के वैकेंसी है, टोटल 28 पोस्ट है यहाँ पर। कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपकी जॉब रहेगी, परमानेंट नहीं है, बट रिक्रूटमेंट है जो आपकी होगी, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होने वाली है। 10,300 से आपको 34,800 प्लस 3200 ग्रेड पे दिया जाएगा और जो कॉन्ट्रैक्चुअल अलॉटमेंट रहेगा वो तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ है जो दिया जाएगा। तो इस हिसाब से आपको सैलरी पे की जाएगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्वालिफिकेशन के लिए। तो ये पोस्ट कोड था आठ सौ बानवे, तो हम डायरेक्ट इसी को चेक करेंगे एट नाइन्टी टू को। तो ये रहा गाइस स्टाफ नर्स के लिए क्वालिफिकेशन। तो क्वालिफिकेशन में आपके पास ट्वेल्थ होना चाहिए और साथ ही साथ आपके पास जीएनएम और बीएससी नर्सिंग होना चाहिए। और जो भी लोग इंटरेस्टेड हों इस वैकेंसी के लिए तो इन्होंने डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में बताया है कि इस पोस्ट के लिए क्या चाहिए। तो जो हमारा पोस्ट कोड है स्टाफ नर्स का आठ सौ बानवे, तो यहाँ पर आपको हिमाचल प्रदेश के कस्टम के बारे में पता होना चाहिए और वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो भी थोड़ी बहुत पता होना चाहिए। तो यहाँ पर इन्होंने साफ-साफ नहीं कहा है कि हिमाचल प्रदेश का रजिस्ट्रेशन होना भी अनिवार्य है। तो यहाँ पर इन्होंने कहा है कि बीएससी नर्सिंग और जीएनएम वाले अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे फ़ीस की कि आपके लिए क्या फ़ीस लगने वाली है, आपका सिलेक्शन किस तरीके से होगा। तो मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ पर पार्ट फर्स्ट में आगे 85 मार्क्स के आपके लिए रिटन टेस्ट होगा, तो आपका एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पर ये देखिए 85 मार्क्स में जो एग्ज़ाम होने वाला है आपका, तो इसमें टोटल 170 एमसीक्यू आएंगे, जिसमें से सब्जेक्टिव से रिलेटेड आपके 120 क्वेश्चन होंगे, बाकी जो 50 क्वेश्चन रहेंगे जीके जीएस, जो हिमाचल प्रदेश का जीएस है, करंट अफेयर है, साइंस, लॉजिक्स, सोशल साइंस, इन सभी से आएंगे। तो यहाँ पर आपके लिए टोटल क्या होने वाला है, पहले तो आपका रिटन टेस्ट होगा, देन आफ्टर 15 मार्क्स के लिए आपका इवालुएशन और जो हम ये कह सकते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेस पे आपको मार्किंग की जाएगी।
नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे कि आपके लिए जो 15 मार्क्स का इवालुएशन होने वाला है उसमें क्या होगा। तो वहाँ पर आपका किस यूनिवर्सिटी, किस बोर्ड से पढ़े हुए हैं आप, इस पर बेस करेगा, और जो भी वहाँ के बैकवर्ड एरिया है उस हिसाब से भी। तो 15 मार्क्स हैं जो टोटल आपको इस तरीके से दिए जाएंगे। जो भी लोग अप्लाई करें एक बार नोटिफिकेशन को ज़रूर पढ़ लें अच्छे से। तो यहाँ पर online application form fill up होने ऑफिशियल वेबसाइट से ही, तो जो भी लोग अप्लाई करने वाले हैं वो 20 दिसंबर 2020 के पहले है जो अप्लाई कर दें। बात हम करेंगे फ़ीस कितनी लगने वाली है, एग्जामिनेशन फ़ीस। तो अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग फ़ीस लगने वाली है। तो जनरल कैटेगरी है जो E W S ex serviceman, उनके लिए तीन सौ साठ रुपये, और जो फिजिकली हैंडीकेप्ड हैं, फाइटर हैं, वार्ड एक्स सर्विसमैन है हिमाचल प्रदेश के, उनको एक सौ बीस, S C of Himachal Pradesh, S T of Himachal Pradesh, तो इस तरीके से इनको एक सौ बीस। जो फीमेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे उनको कोई भी फीस नहीं लगने वाली है। तो यहाँ पर मेल कैंडिडेट के लिए फ़ीस लगने वाली है, फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई भी फीस नहीं लगेगी। मोड ऑफ पेमेंट है जो ऑनलाइन पे किया जाएगा आपके लिए। और नेक्स्ट यहाँ पे यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है फॉर्म फिलअप करने में या वैकेंसी में कुछ भी समझ में नहीं आता तो ये टोल फ्री नंबर है और ये ईमेल आईडी है। तो इस पर आप लोग जो वर्किंग डेज होते हैं सुबह दस से लेकर शाम के पाँच बजे तक कॉल करके या फिर मेल भेज के अपने प्रॉब्लम सॉल्व करवा सकते हैं। सो आई होप गाइज आपके लिए जो नोटिफिकेशन है हेल्पफुल रहा हो, तो आप लोग एक बार नोटिफिकेशन को ज़रूर अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि जो भी लोग अप्लाई करें उनके लिए नोटिफिकेशन पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और आपका Online form फिलअप है जो यहाँ पर 19 नंबर में स्टेप बाय स्टेप दिया हुआ है कि आपको क्या क्या करके Online form फिलअप करना होगा, क्या डॉक्यूमेंट सेट करने हैं, all over thing. So I hope आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और फॉर्म को फिलअप जरूर करना 20 दिसंबर 2020 के पहले। और यहाँ पर फॉर्म फिलअप है जो 21 नवंबर से स्टार्ट होने वाले हैं। तो आज तो ट्वेंटी नवंबर है, कल से फॉर्म फिलअप स्टार्ट होंगे, आज फॉर्म फिलअप स्टार्ट नहीं हो रहे होंगे। Thank you for watching us, bye bye.